हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है आकाश। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि चॉकलेट और बिस्कुट का हम लोग बिजनेस कैसे कर सकते हैं, मतलब कि चॉकलेट बिस्कुट का बिजनेस हम लोग कैसे शुरू कर सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों मैं बताऊंगा इस वीडियो में आपको कि कितने तरीके से आप चॉकलेट बिस्कुट का बिजनेस कर सकते हैं, इसके लिए किन किन सामानों की आपको आवश्यकता पड़ेगी, शुरुआत में कितना पैसा आपको लगाना पड़ेगा, इससे कितना ज़्यादा कमाई होता है, इसके साथ ही लोकेशन किस जगह होना चाहिए, कौन सा लाइसेंस लेना पड़ेगा, हर एक चीज़ मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। क्योंकि इस बिज़नेस के बारे में मैंने बहुत ज़्यादा research किया है, मार्केट में बहुत सारे लोगों से मैंने पूछा है, उन्होंने मुझे जो जो जानकारी दिया है वही सब आपसे शेयर मैं करूँगा इस वीडियो में। तो कंप्लीट इस वीडियो को देखिएगा तो हर एक चीज़ आप भी समझ पाइएगा और आप भी एक चॉकलेट और बिस्कुट का बिजनेस शुरू कर सकते हैं बड़े ही आसानी से। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर देखिए एक लाल कलर का बटन होगा, उसको जैसे ही दबाएंगे एक घंटी आएगा, उस घंटी को भी दबा दीजिएगा। तो जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा आप तक जल्दी से जल्दी नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा और आप हमारी वीडियोज़ को सबसे पहले देख सकेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि इस बिजनेस को हम लोग कितने तरीके से कर सकते हैं। तो देखिए इस बिजनेस को हम लोग तीन तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहला क्या, किसी आप पर्टिकुलर एक दो ब्रांड का आप डीलरशिप ले सकते हैं, मतलब कि एजेंसी लेकर उसका व्यापार आप शुरू कर सकते हैं किसी चॉकलेट या किसी बिस्किट कंपनी का, ठीक है। लेकिन ये आपको नहीं करना है, इसमें बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा देखने को नहीं मिलेगा और शुरुआत में आपको पैसा भी थोड़ा ज़्यादा लगाना पड़ेगा इस बिजनेस में, ठीक है। तो ये आपको नहीं करना है। दूसरा क्या है, दूसरा है होलसेल का। जैसे कि आप फैक्ट्री से खरीदें या फिर कहीं से भी होलसेल में बहुत ज़्यादा मात्रा में माल खरीदें और उसको एक्सपोर्ट करके उसको बेच दिए, तो ये भी काम आपको नहीं करना है। तो करना क्या है आखिरकार, तो आपको एक तरीके से होलसेल का ही इसका काम करना है, इसके साथ ही आपको रिटेल का भी काम करना है, मतलब कि होलसेल में भी इसका व्यापार करना है चॉकलेट और बिस्किट का, उसके साथ ही आपको रिटेल में भी करना है। तो रिटेल का मतलब क्या होता है, तो रिटेल का मतलब होता है कि मान लीजिए आपने होलसेल का कोई दुकान खोला है, लेकिन आपसे कोई चॉकलेट का एक पैकेट मांगने आया है तो उसको एक पैकेट भी आप बेच सकते हैं। तो रिटेल का मतलब यही है कि खुला चीज़ भी आप बेच सकते हैं। उसमें खुला मतलब ये नहीं कि एक चॉकलेट एक बिस्किट, ऐसा नहीं, ठीक है, पैकेट में ही उसको। तो यही काम आपको करना है, होलसेल में सामान को लाना है, उसको रिटेल में भी बेचना है, होलसेल में भी बेचना है, इसके साथ ही आपको माल डिलीवर भी करना है छोटे छोटे दुकानों तक, ठीक है। तो तीनों काम अगर आप शुरू करते हैं तो आपका बहुत अच्छा खासा इसमें कमाई होगा। तो चलिए अब हम लोग स्टेप बाय स्टेप जानते हैं कि इस बिजनेस को हम लोग कैसे शुरू कर सकते हैं। स्टेप नंबर 1, इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए आपके पास स्पेस कितना बड़ा होना चाहिए, मतलब कि जगह आपके पास कितना होना चाहिए, तब आप इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं। तो जगह की अगर बात करें तो 300 से 500 स्क्वायर फीट अगर आपके पास जगह है तो आप इजीली इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। और इसके साथ ही आप बात करते हैं हम लोग कि इसके लिए लोकेशन किस जगह होना चाहिए। तो इस बिजनेस को अगर सुचारू रूप से आप चलाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको किसी मार्केट में पकड़ना होगा। किसी मार्केट में इस बिजनेस को स्टार्ट आप शुरू कर सकते हैं, मार्केट में बहुत अच्छा चलेगा। अगर मार्केट में आपको जगह ज़मीन नहीं मिल पाता है वहाँ पर, या फिर रूम नहीं मिल पाता है, हो सकता है तो आप किराए पर रूम भी ले सकते हैं या फिर आपका रूम है तो घर से भी स्टार्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है आपको। हाँ, लेकिन थोड़ा सा मेन रोड के किनारे अगर आपका घर है तो वहाँ स्टार्ट कर सकते हैं, और नहीं है किसी गली में आपका घर है तो फिर आप जो है किसी रोड के किनारे इसको शुरू कर सकते हैं। मार्केट से थोड़ा कनेक्टेड होना चाहिए, 1-2 किलोमीटर में मार्केट हो तो भी चलेगा, या फिर मार्केट में शुरू कर सकते हैं, ठीक है। मतलब कि हर तरीके से अगर देखना चाहें तो मार्केट से ही सटा हुआ आपका जो है ये लोकेशन होना चाहिए और एक मेन रोड उसके किनारे होना चाहिए, जहाँ पर मतलब कि बड़ी बड़ी गाड़ियाँ आएंगी या फिर कोई भी छोटी ही गाड़ियाँ आएंगी, वहाँ पर आपको एक रोड चाहिए होगा, इसलिए किसी रोड के किनारे आप शुरू कर सकते हैं। स्टेप नंबर 2 की बात करते हैं दोस्तों, हम लोग को इस बिजनेस के लिए कितने वर्कर चाहिए और कौन कौन सा सामान चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग सामान की बात करते हैं तो एक आपके पास वैन होना चाहिए, कोई भी छोटा मोटा कोई भी गाड़ी हो सकता है, वो पिकअप वैन हो सकता है, छोटा हाथी हो सकता है, मिनी ट्रक हो सकता है, कोई भी चीज़ हो सकता है, एक छोटा सा गाड़ी होना चाहिए आपके पास, ठीक है। उसके साथ ही आपके पास 2 वर्कर होना चाहिए, जो कि एक ड्राइवर होगा और एक सामान को उतारने और लोड करने वाला होगा। इसके साथ ही आपको एक कंप्यूटर चाहिए होगा जिसमें आप हिसाब किताब करेंगे, अपने पूरा जो बिजनेस को मैनेजमेंट करेंगे उसका हिसाब किताब जो रहेगा वो आपके कंप्यूटर में रहेगा, इसलिए एक कंप्यूटर आपके लिए ज़रूरी हो जाता है इस बिजनेस को शुरू करने के लिए। ऐसे नहीं लेंगे तो कोई ज़्यादा बहुत बड़ा मुसीबत नहीं आ जाएगा, लेकिन रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। स्टेप नंबर 3 की बात करते हैं आप लोग कि हम लोग माल कहाँ से खरीदेंगे। तो देखिए, माल आप 2 जगह से खरीद सकते हैं। सबसे पहला आपको फैक्ट्री से मिल जाएगा माल, आपके आसपास में बहुत सारी फैक्ट्रियाँ होंगी, ठीक है, 100-200 किलोमीटर में, या फिर सामने भी कई बार मिल जाता है। हम लोग के यहाँ पर अगर देखें तो बहुत ज़्यादा बड़ा सिटी नहीं है, लेकिन यहाँ भी 3-4 फैक्ट्री ऐसे हैं चॉकलेट और बिस्किट का, तो आपके वहाँ भी होगा कोई ना कोई फैक्ट्री होगा, तो वहाँ से आप डायरेक्ट ले सकते हैं उनसे सप्लाई, ठीक है। दूसरा कहाँ से ले सकते हैं, जो लार्ज लेवल पर बहुत ज़्यादा इसका बिजनेस करते हैं, लार्ज लेवल पर होलसेल का बिजनेस करते हैं, उनसे आप सामान मंगवा सकते हैं, उसमें भी आपको प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है। वो आपको सस्ता में दे देंगे, आप उनसे थोड़ा सा महंगा में बेच सकते हैं। स्टेप नंबर 4 की बात करते हैं हम लोग कि माल हम लोग कैसे बेचेंगे और किनको बेचेंगे। तो देखिए, माल बेचने के लिए आपको एक छोटा सा मैं आइडिया देता हूँ, अगर इस आइडिया को आप फॉलो करते हैं तो आपका जो है बिजनेस बहुत ही ज़्यादा चलेगा, ठीक है। फॉलो कीजिएगा इस आइडिया को, बहुत ही ज़्यादा चलेगा। तो क्या है आइडिया? तो देखिए, सबसे पहले आप जब नए नए में दुकान शुरू कर रहे हैं या फिर गोडाउन शुरू कर रहे हैं, बिजनेस शुरू कर रहे हैं, जो भी शुरू कर रहे हैं, तो सबसे पहले आप छोटे मोटे दुकानदारों को पकड़िए जो गाँव में रहते हैं, छोटे मोटे सिटी में रहते हैं, किसी मोहल्ले में अपना दुकान खोले हुए हैं, उनको आप पकड़ के उनको सबसे पहले आप माल सप्लाई करना स्टार्ट कीजिए। उनको कैसे भी करके कन्विंस कीजिए आप कि हमसे माल लीजिए, हम कुछ आपको डिस्काउंट दे देंगे, कुछ भी करके, वो आप पर डिपेंड करता है आप कैसे उनको जो है अपना बाटली में उतारते हैं। तो आपको सबसे पहले तो ये करना है कि छोटे दुकानदारों को आपको पकड़ना है, वही आपसे माल खरीदेंगे सबसे पहले। उसके बाद जैसे जैसे आप छोटे दुकानदारों को पकड़ के उनको सप्लाई करते हैं, वैसे वैसे आपसे बड़े दुकानदार भी जुड़ते रहेंगे और आपका बिजनेस जो है काफ़ी तेज़ी से चलेगा। उसके साथ ही अपने दुकान में आपको गोडाउन के साथ एक दुकान भी बनवा लेना है, ठीक है। दुकान मतलब कि उसी में गोडाउन दुकान एक ही साथ, तो उसमें आपको रिटेल का भी काम करना है। मान लीजिए कोई छोटे मोटे दुकानदार आ गए, बोले हमको कि 2 डिब्बा जो है चॉकलेट चाहिए तो उनको 2 डिब्बा चॉकलेट दे दीजिए, या फिर कोई अगर च्युइंगम मांगते तो उनको च्युइंगम दे दीजिए, बिस्किट मांगते बिस्किट दे दीजिए। मतलब रिटेल का काम भी आपको करना है, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था, ठीक है। तभी आपका बिजनेस बहुत अच्छा खासा चलेगा। हर प्रकार का आपको बिजनेस करना होगा। दूसरा बात आपको ये ध्यान में रखना है कि दुकानदारों तक आपको माल सप्लाई करना होगा। इसीलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया कि आपको एक वैन और 2 वर्कर चाहिए होगा। तो आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि हम लोग सप्लाई क्यों करेंगे, हम लोग यहाँ पर गोडाउन खोल के बैठे हुए हम लोग के पास आएंगे वो माल खरीदेंगे, तो ऐसा नहीं है। देखिए शुरुआत में जब आप छोटे छोटे दुकानदारों को पकड़िएगा तो छोटे छोटे दुकानदार हमेशा बिजी रहते हैं अपने दुकान में, ठीक है। तो वो तो आपसे माल खरीदने के लिए आ नहीं सकेंगे, आएंगे भी तो वो मार्केट में जाएंगे, ठीक है। इसलिए आपको उनको सप्लाई करेंगे तो उनको ज़्यादा ईजी हो जाएगा और वो आपसे ही माल लेना स्टार्ट करेंगे। इसलिए आपको वैन चाहिए और 2 वर्कर चाहिए सप्लाई करने के लिए माल। स्टेप नंबर 4 की बात करते हैं दोस्तों, इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए हम लोग को कौन सा लाइसेंस लेना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको गुमास्ता लाइसेंस लेना होगा, जिसमें क्या कराना होता है कि अपने बिजनेस को आपको बस रजिस्ट्रेशन करवाना होता है, ठीक है। इसी को गुमास्ता लाइसेंस कहते हैं। तो गुमास्ता लाइसेंस आप जरूर से ले लीजिएगा। अगर आप कोई भी बिजनेस कर रहे हैं तो इस लाइसेंस को लेना अनिवार्य है। अगर इसको नहीं लेते तो आपको हो सकता है जुर्माना भरना पड़ सकता है या फिर पुलिस केस भी हो सकता है, मतलब कि आगे चल के आपको दिक्कत ना हो, इसलिए इस लाइसेंस को आपको लेना पड़ेगा। इसमें थोड़े बहुत आपको पैसे भी खर्च करने पड़ सकते हैं, ठीक है। स्टेप नंबर 6 की बात करते हैं दोस्तों, इसमें आपको 2 बातों का आपको ध्यान रखना है खास तौर पर। सबसे पहला क्या, जब भी आप माल खरीदें, चॉकलेट या बिस्कुट जो भी खरीदें, उसमें क्या होगा कि एक्सपायरी डेट होगा, वो आपको देख लेना है कि कितने दिन तक ये बिस्कुट हम लोग का चलेगा, ठीक है, या फिर चॉकलेट चलेगा। उससे पहले, एक्सपायर होने से पहले 1-2 महीना पहले ही उसको निकाल दे, मतलब कि नया माल आए तो पुराने माल को आप निकाल दीजिए, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा इससे, ठीक है। नहीं तो क्या, कई बार मैंने क्या देखा है कि लोग गोडाउन से बाहर ले जाते हैं और उनको जलाते हैं, कई बार जला देते हैं क्योंकि वो कोई काम का नहीं रहता एक्सपायर होने के बाद, ठीक है। इसलिए आप सबसे पहले पुराना माल को निकालिए, फिर नया माल को उसमें डालिए, ठीक है। इसलिए पुराना माल को सबसे पहले आपको बेचना है, 1-2 महीना पहले उसको बेच के हटा दे ताकि आपको कोई ज़्यादा नुकसान ना हो। एक्सपायरी डेट क्योंकि खाने पीने का सामान है तो ये जल्दी ही एक्सपायर हो जाता है। दूसरा बात का आपको ध्यान रखना है आपका व्यवहार। जो भी लोगों से आप बिजनेस कर रहे हैं, मतलब जिनको आप माल दे रहे हैं, सप्लाई कर रहे हैं, जिनसे आप खरीद रहे हैं, सबसे आपको व्यवहार अच्छा रहेगा। हो सकता है किसी को उधारी में कुछ सामान चाहिए तो उनको दे सकते हैं, उनसे बाद में पेमेंट ले सकते हैं, थोड़ा बहुत ये सब चलता है बिजनेस में, ठीक है। ये सब आपको बातों का ध्यान रखना है। स्टेप नंबर 7 की बात करते हैं दोस्तों कि इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए हम लोग के पास कितना पैसा होना चाहिए तब इस बिजनेस को हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं। तो आपके पास पैसा देखें तो 1 से 1.5 लाख रुपया होना चाहिए अगर छोटे स्तर पर अगर इस बिजनेस को आप करते हैं छोटे सिटी में, ठीक है। ये जो मैंने अमाउंट बताई है, वैन का खर्चा अलग से है, ठीक है। वैन अगर मान लीजिए आपने भाड़े पर लिया है किसी का, या फिर न्यू खरीदा है, या फिर किसी का सेकेंड हैंड खरीदा है, तो ये सब आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा कि आपका कितना खर्चा आता है। आपको जो माल लगेगा, जो लेबर लगेगा, ये सब मिला के 1 से 1.5 लाख रुपया में आप छोटा मोटा बिजनेस इसका स्टार्ट कर सकते हैं। और अगर बड़े सिटी में स्टार्ट कर रहे हैं, मार्केट में स्टार्ट कर रहे हैं, तो आपको इसमें 5 लाख तक भी खर्चा करना पड़ सकता है, ठीक है। दो तरीके से मैंने बता दिया, आप दो तरीके से इसका बिजनेस कर सकते हैं, एक कम पूंजी वाला और दूसरा जो अधिक पूंजी लगाकर इस बिजनेस को करना चाहते हैं, ठीक है। अब हम लोग दोस्तों कमाई की बात करते हैं कि इस बिजनेस में हम लोग का कमाई कितना होगा। तो देखिए होलसेल का आप ज़्यादा काम कर रहे हैं इसमें, ठीक है, रिटेल का थोड़ा सा कम कर रहे हैं। तो होलसेल का ज़्यादा काम कर रहे हैं तो आपको इसमें 10 से 20% का मार्जिन आपको मिल जाएगा।
हर एक प्रोडक्ट में 10 से 20 के अंदर में ही रहेगा और किसी का थोड़ा बहुत ऊपर जा सकता है या फिर नीचे भी आ सकता है, तो वो अपने हिसाब से आप देख लीजिएगा। लेकिन इतना में जो है चॉकलेट और बिस्किट का मार्जिन निकलता है। मैंने अपनी जानकारी से ही आपको बता रहा हूँ, जो मैंने research किया हूँ और उसके साथ ही जो मैंने अपने मार्केट से पता किया हूँ उसके हिसाब से आपको बता रहा हूँ, ठीक है। मान लीजिए 100 रुपया का एक पैकेट हम लोग ने चॉकलेट बेचा तो उसमें से आपको मार्जिन मिल जाएगा 20%, मतलब कि 20 रुपया। तो इस हिसाब से आप मान लीजिए 100, 150, 200 जितना आप पैकेट बेचते हैं उस हिसाब से आपका मार्जिन इसमें होगा। अच्छा खासा इसमें पैसा कमाई हो जाएगा। अपने हिसाब से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आप कितना बेच सकते हैं दिन में और कितना आपका इससे कमाई होगा, ठीक है। मतलब कि ओवरऑल अगर देखा जाए तो आप 20 से 30 हज़ार रुपया शुरुआत में कमा सकते हैं इस बिजनेस से, ठीक है। उसके बाद आप जैसे ही इस बिजनेस को और ग्रो करेंगे उसके बाद आप 50 से 60 हज़ार, 60 हज़ार से फिर 70 हज़ार, इस तरह कर करके 1-1.5 लाख तक भी पहुंच सकते हैं आगे चल के। मतलब कि इस बिजनेस को शुरू करने में फ़ायदा ही फ़ायदा है आपको, ठीक है दोस्तों। ये छोटा सा वीडियो था, आपको कैसा लगा ये आइडिया हमें कमेंट करके बताइएगा। कोई भी प्रश्न हो तो हमें पूछ लीजिएगा कमेंट में। उसके साथ ही वीडियो को लाइक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह के और भी अच्छे अच्छे बिजनेस और अर्निंग से रिलेटेड वीडियोस हमारे चैनल पर आते रहते हैं, ठीक है दोस्तों। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्ते।